नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं किस्मत कनेक्शन और मैं हूँ आपके साथ शेलेंद्र पांडे बात करेंगे बारा राशी के लोगों के दैनिक राशी फलकी और कारिक्रम के अंत में आपको बताएंगे एक वास्तु टिप के बारे में और एक सक्सेस मंत्र के बारे में तो चलिए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं और सबसे पहले जान लेते हैं पंचांग दिनांग 16 सितंबर 2024 दिन सोमवार तिथी है भाद्रपद शुकल पक्ष की त्रियोदिशी तिथी दोपहर तीन बज के दस मिनट तक नक्षत्र है धनिष्ठा नक्षत्र शाम के चार बज के तैंतिस मिनट तक चंद्रमा कुम्भ राशी में संचरण कर रहे हैं राहु काल का समय प्रातह काल साथ बज के तीस मिनट से लगभग नौ बजे तक पूर्व दिशा की तरफ यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है मजबूरी है तो जरासी मिसरी खाकर और भगवान का समर्ण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे अब जानते हैं दिनांक 16 सितंबर 2024 दिन सो मुवार को ग्रहों की इस्थिती क्या है सूर्य और बुद्ध विद्यमान हैं सिंग राशी में शुक्र और केतु विद्यमान हैं कन्या राशी में चंद्रमा और शनी कुम्भ राशी में राहू मीन राशी में ब्रहस्पती व्रिशब राशी में और मंगल फिलहाल संचरण कर रहे हैं मिथुन राशी में ग्रहों की इसी स्थिती के आधार पर आगे हम जानेंगे कि आपका दैनिक राशी फल कैसा रहने वाला है सूर्य देव के राशी परिवर्तन का अलग-अलग राशियों पर कैसा प्रभाव पड़ेगा ये जानेंगे लेकिन आपको याद दिला दें कि कारिक्रम के अंत में आपको बताएंगे एक वास्तू टिप के बारे में और एक सक्सेस मंत्र के बारे में अब जान लेते हैं मेश, व्रिशब, मिथुन और करक राशी के लोगों का दैनिक राशी फल मेश, राशी नौकरी में लाब के योग बन रहे हैं धन लाब के योग आपके लिए दिख रहे हैं मानसिक चिन्ताएं आपकी समाप्त होंगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी बेहतर होगा ब्रिशब राशी पद प्रतिष्था का लाब होगा करियर की इस्थिती में सुधार होगा संतान पक्ष की उन्नती होगी खाने पीने की वस्तु का दान करने तो दिन और भी बेहतर होगा मिथुन राशी करियर की समस्या हल होगी स्वास्थ्य अच्छा बना रहेगा धन लाब के योग बन रहे हैं भगवान शिव को अगर जल अरपित कर दें तो दिन और भी बेहतर होगा करकराशी मानसिक तनाव आपका बढ़ सकता है काम के बोज से आपको परिशानी होगी लिखा पढ़ी में सावधानी बनाए रखें किसी निर्धन व्यक्ति को अगर चावल का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी कारिकरम के अंत में हम आपको बताएंगे एक वास्तू टिप के बारे में और एक सक्सेस मंत्र के बारे में अब जान लेते हैं सिंग, कन्या, तुला और व्रिश्चिक राशी के लोगों का दैनिक राशी फल सिंग राशी, सेहत आपकी अच्छी हो जाएगी धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं अविवाहित हैं तो विवाह तै हो सकता है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी बेहतर होगा कन्या राशी, काम की अधिकता रहेगी धन लाब के योग बन रहे हैं संतान पक्ष पर इस समय थोड़ा सा ध्यान बनाए रखें भगवान शिव को अगर जल अरपित कर दें तो आपका दिन और भी बेहतर होगा तुला राशी, पारिवारिक समस्याएं हल होंगी धन की इस्थिती में सुधार होगा यात्रा के योग आपके लिए बन रहे हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन और भी बेहतर होगा व्रिश्चिक राशी, स्वास्ति का ध्यान बनाए रखें करियर में कोई लापरवाही ना करें कीमती वस्तु संभाल कर रखें किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन की मुश्किले कम हो जाएंगी कारिक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे एक वास्तु टिप के बारे में और एक सक्सेस मंत्र के बारे में अब जान लेते हैं धनू, मकर, कुम्ब और मीन राशी के लोगों का दैनिक राशी फल धनू राशी कोई शुब सूचना आपको प्राप्त होगी करियर में बड़े परिवर्तन होंगे रुका हुआ काम आपका पूरा होगा खाने पीने की वस्तु का दान करें तो आपका दिन बेहतर होगा मकर राशी स्वास्थ आपका अच्छा होता जाएगा करियर के मामले में आपके सुधार होगा जिम्मेदारियां आपकी थोड़ी बढ़ सकती है खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो आपका दिन और भी बेहतर होगा कुम्राशी स्वास्थ में सुधार होगा रुके हुए काम आपके पूरे होंगे उपहार सम्मान का लाब मिलेगा भगवान शिव को अगर जल अरपित कर दें तो दिन बेहतर होगा मीन राशी इस समय चोट चपेट से बचाव करें धन की हानी आपको हो सकती है करियर में समस्या भी हो सकती है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर चावल का दान कर दें तो दिन काफी बेहतर होगा तो ये तो रहा बारह राशी के लोगों का दैनिक राशी फल अब जान लेते हैं आपके जीवन और आपके घर के लिए वास्तू टिप जहां भी टेबल पर बैठ कर आप काम करते हैं अपने काम के जगह पर अपने काम के स्थान पर अपने सामने एक उगते हुए सूर्य का चित्र लगाईएगा आप इसको निरंतर देखते रहेंगे और ऐसा करने से आपको करियर में सफलता भी मिलेगी और करियर में नाम और यश की प्राप्ती भी होगी अब जान लेते हैं दिनांग 16 सितंबर दो हजार चौबिस दिन सो मुवार का सक्सेस मंत्र दिनांग 16 सितंबर सो मुवार को प्रातह काल भगवान शिव को जल अर्पित करें इसके बाद नौ बार नमह शिवाय कहिएगा अगर सुबह सुबह या दिन के समय में ऐसा करेंगे तो दिन भर के कारियों में सफलता जरूर मिलेगी तो आपका आने वाला दिन शुब हो मंगल में हो इसी कामना के साथ मुझे दीजिए इजाजत आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए एस्टो तक एप और चिटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट एस्टोलोजर से